हलो दोस्तों आज हम बनाएंगे लोकी चने डाल की टेस्टी सबजी तो चलिए दोस्तों बनाना शुरूफ काते हैं तो यहां पर लिए मैंने आता किलो लोकी लोकी को हम छील लेंगे और छील के इसको काट लेंगे तो हमने लोकीको काट लिए और काटने के वाद पानी के अंदर हमने ढाल दिया और आप ये दियार रखें जब काटे और तो आपके पानी में डालो पानी में जड़ाए तो लोकी काली से बढ़ने उप्रतों प Tag कड़ाई को अच्छे से घराम होने देंगे को इधर हमारी जब तक कड़ाई गरम हो रही है इधर बता देते आपको मसाले तो यहां पर लिए मैंने एक बड़ी प्याज प्याज को मैंने पतला-पतला काट लिए इस तरीके के ओ यहां पर लिए दो टामाटर मेडियम साज के यहां लिए है मैंने दो लाल मिच्ची दो तेज पत्ते राई क है किいきます कष्मीरी लाल मेच कराम मसाला चाठ मसाला आक है वहां लिए तो यहां लिए मैंने चने कि दाल भीगी हुई है उहां लिए 10 सवारा कालिया लेशं क को मैंने माम दाश्तर में घोट लिया प्साप अच्छा गरम हो गई है अब डालीं इसमें तेल कि तेल लोंगी में यहाँ पर है एक पड़ी चमचा तेल को अच्छा गराम होने देंगे तेल हमारा अच्छा से गराम हो गया है आप डालींगे इसमें लेस्न झाल लु झाल, यलाव, यज दीघ जिरा, यहाईँ, यहाई़, यहाई़, लुधि लुभ फो जखिए रस्खिकान, भेधिक टेया ओज तो करेंगे लाल मिच्ची को तोर्टे डालेंगे इसमें अच्छे से फ्राइब करेंगे लाल मिच्ची को भी कि अमारे हलक सीगी है अब डालीं अब करने प्राइब भराएब तो आयो है विच्च्छ प्राइब अब डालीं गोल्डन सीग गई है अब डालीं इसमें नोगी अब अबडालीं से डाल अब इसको पांच मुलट के लिए डपके रखेंगे हम तो हमारे पांच मुलट हो है डखन को टालेंगे अब दालेंगे मसाले अब दालेंगे अदे छोट के सब मच और यहां लेने में एक बड़ी चम्मच घन्या पाउडर एक बड़ी चम्मच लाल मिचे पाउडर लिए नमक लेंगे श्वाद अमसाथ अब नमक लेंगे लाल मिचे चुटी चम्मच और शारे मसालों के अच्छे से मिक्स करेंगे तो वनक्स के लिए अब डालिंगी तामाटर मीडिम साथ के खाते हैं जादा भारित काते हैं और इनको डपके रखें रखें लिए करीब दो मिलक के लिए तो हमारे दो मिलक हो गएं टकन को अठा लेंगे तो हरती ने को चास करेंने रच्छे से टमाट्रों को मिक्स करेंगे हम टमाट्र मेना मिक्स कर लिए हैं अब डालें इसमें अदर लस्त पानी रच्छे से मिक्स करेंगे इसको पांच मिलट के लिए और टकल लगा लेंगे तो हमारे पांच मिलट हो गए हैं डकल को हटा लेंगे और सब्जी करेंगे सब्जी अमारी एक तम घल गया अच्छे से बनके तयार अब डालें इसमें करम मसाला चाट मसाला को चाट मसाले को मिक्स कर लेंगे करम मसाला और चाट मसाला में चाट मिक्स कर दिया अब डालें इसमें तनिया कटा हुआ कि दिया को भी अत्रे से मिक्स करेंगे तो हमारी लोकी और चने की ताल की सब्जी है बनके तैयार टेस्टी तो अगर लोकी और चने की दाल की सब्जी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्जाब करें बेल आइकन बटन दवाना ना भूलें कमेंट बोक्स में बताएं के लोकी और चने की दाल की सब्जी कैसी लगी तो अपने घर पे बनाईए खाईए अनन हुटाईए